तो बच्चों आज हम सॉल्व करेंगे doe की तरफ से प्रोवाइड किए गए mission mathematics practice paper 2 को, जो कि class 8 के लिए है। टोटल मार्क्स 30 का है। सेशन 2023-24 के लिए है। मोस्ट इम्पोर्टेंट है आपके एनुअल एग्जाम के लिए। बाकी सभी चैप्टर के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के लिए कमेंट को चेक कर सकते हो, दोनों मीडियम में सॉल्यूशन मिल जाएगा, प्रैक्टिस कर लो। ओके, क्वेश्चन पे आ जाओ। खंड का प्रश्न एक में बहुविकल्पीय प्रकार के प्रश्न हैं, 1 से 6 हैं, जिनमें प्रत्येक प्रश्न एक अंक का है। क्वेश्चन 1 का फर्स्ट, 0.3 का वर्ग है, तो 0.3 का वर्ग करो, ठीक है, डबल टाइम मल्टीप्लाई करोगे, 0.3 गुणे 0.3 कितना मिलेगा आपको, 0.09। ठीक है, आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा फर्स्ट में। अगला सेकंड, उनचास पी स्क्वायर माइनस छत्तीस के गुणनखंड हैं। सॉल्यूशन देखो, आंसर फर्स्ट का फर्स्ट यहाँ पर लिखा गया है, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन यहाँ पर लिखा गया, उनचास पी स्क्वायर को लिख सकते हैं सेवन पी का होल स्क्वायर। अगर इसे आप डबल टाइम लिखोगे, मल्टीप्लाई करोगे तो आपको सेम मिलेगा, कितना, फोर्टी नाइन पी स्क्वायर। इसी प्रकार 36 को लिख सकते हैं 6 का स्क्वायर, डबल टाइम तोड़ोगे तो 36 ही मिलेगा। ठीक है, अब यहाँ पर हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, A square minus B square equal to, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, दूसरे में ए माइनस बी। तो एक बार ए पर सेवन पी, बी पर सिक्स है, तो सेवन पी प्लस सिक्स, दूसरे में सेवन पी माइनस सिक्स हो जाएगा। चाहो तो इसे आप पहले लिख दो और इसे बाद में, इस प्रकार लिख सकते हैं। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, सेकंड में। अगला क्वेश्चन, अगला question third, third root of minus twenty seven बराबर है। सॉल्यूशन, आंसर थर्ड क्वेश्चन यहाँ पर लिखा गया, 3 रूट में माइनस ट्वेंटी सेवन को लिख सकते हैं minus three into minus three into minus three. ठीक है, मल्टीप्लाई करने पर ट्वेंटी सेवन ही आएगा। आगे लिख सकते हैं यहाँ पर माइनस थ्री तीन बार है, तो माइनस थ्री की पावर थ्री इंटू लगाएंगे, ये रूट हटेगा, वन अपॉन थ्री हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार लिखेंगे।
अब थ्री से थ्री कट हो जाएगा, माइनस थ्री की पावर वन मतलब कि माइनस थ्री आपको मिलेगा, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन नंबर फोर, माइनस एक की घात इक्कीस का मान है, तो माइनस एक की घात कितनी है, इक्कीस है, इक्कीस विषम संख्या है, तो आप अगर इसे इक्कीस बार तोड़ोगे, माइनस एक गुणे माइनस एक, इसी प्रकार इक्कीस बार, तो आपको माइनस एक ही मिलेगा। अगर यहाँ पर सम संख्या होती जैसे कि दो चार छः आठ दस बारह, तो आपको एक प्लस के साथ मिलता है, लेकिन ये विषम संख्या है, तीन पाँच सात नौ ग्यारह तेरह, इस प्रकार कोई भी विषम संख्या होगी पावर में तो नंबर माइनस के साथ आएगा, तो यहाँ पर माइनस एक आपका आंसर होगा। ठीक है, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन फाइव, उपयुक्त सर्वसमिका का उपयोग करते हुए पाँच सौ दो का स्क्वायर माइनस चार सौ अट्ठानवे का स्क्वायर का मान ज्ञात कीजिए। सॉल्यूशन आंसर फाइव, क्वेश्चन लिखा गया। यहाँ पर हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, A square minus B square equal to एक ब्रैकेट में ए प्लस बी दूसरे में ए माइनस बी। तो ए प्लस बी पाँच सौ दो प्लस चार सौ अट्ठानबे एक ब्रैकेट में, दूसरे में ए माइनस बी पाँच सौ दो माइनस चार सौ अट्ठानबे। ठीक है, अब इसे प्लस करेंगे तो एक हज़ार आएगा, यहाँ पर गुणे का निशान लग जाएगा, हाइड है, और इसे माइनस करेंगे तो चार आएगा। मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई करोगे एक हज़ार को चार से तो आपको मिलेगा चार हज़ार, जो कि आपका बी ऑप्शन राइट होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, यदि किसी घन के प्रत्येक किनारे को दो गुना कर दिया जाए तो इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल डैश गुना हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन राइट होगा, चार गुना हो जाएगा। कैसे होगा, सॉल्यूशन देखो। आंसर सिक्स, भुजा ए है, ध्यान रखना। ठीक है, प्रथम स्थिति में घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल सिक्स ए स्क्वायर फॉर्मूला होता है, तो ये आपका पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएगा। लेकिन कह रहा है कि अगर भुजा को दो गुना कर दिया जाए, किनारे दो गुना होंगे तो मतलब भुजा दोगुनी हो जाएगी, तो भुजा को दो गुना करने पर भुजा ए माना है तो दो ए हो जाएगा। तो फिर से दूसरी स्थिति में घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल six A square formula apply करेंगे, सिक्स पर सिक्स, ए पर रखना है two A, double time, two A into two A multiply करो twenty four A square, A square same है, सिक्स का टेबल बोलो ट्वेंटी फोर में फोर टाइम जाएगा तो आपका फोर टाइम ये ज़्यादा हो जाएगा, यानी कि चार गुना ज़्यादा हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, चार गुना ज़्यादा होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकंड, गुणनखंड कीजिए, जेड स्क्वायर माइनस चार जेड माइनस बारह। Solution answer number two, question यहाँ पर लिखा गया, स्टार्टिंग में एक हाइट है जेड के साथ और यहाँ पर लास्ट में बारह है, तो लास्ट का स्टार्टिंग वाले टर्म से मल्टीप्लाई होगा, बारह का एक से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा बारह, अब बारह के दो ऐसे गुणनखंड निकालो कि गुणा करने पर बारह आए और लास्ट में निशान माइनस है, माइनस करने पर बीच का नंबर आए चार आए, तो छः दूना बारह, छः में से दो जाएगा चार आ गया, ठीक है। स्टार्टिंग का नंबर सेम लिखो, लास्ट का सेम लिखो, बीच का हटा दो, जो नंबर आपने सोचा उसी के साथ जेड लगाकर आपको लिख देना है, निशान का ध्यान देते हुए, ठीक है। अब यहाँ पर लिख देंगे तो ये माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, माइनस करने पर चार आएगा, ठीक है। इन दोनों में कॉमन जेड करेंगे तो जेड माइनस सिक्स आएगा, फिर यहाँ पर प्लस है प्लस लिख दिया, यहाँ पर कॉमन दो करेंगे तो डिवाइड करेंगे तो जेड माइनस सिक्स आएगा, दोनों में सेम आना चाहिए, ठीक है। तो एक बार सेम ब्रैकेट का लिखो, दूसरी बार बाहर वाला एक साथ कर दो, जेड प्लस दो, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है, गुणनखंड हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टू का। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन थर्ड, सात मीटर त्रिज्या और तीन मीटर ऊंचाई वाला एक बंद बेलनाकार टैंक किसी धातु की एक चादर से बना हुआ है, उसे बनाने के लिए धातु की कितनी चादर की आवश्यकता है? तो उसके टोटल संपूर्ण पृष्ठ के बराबर ही चादर की आवश्यकता होगी। तो यहाँ पर आपको बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल लेना है, ठीक है। आर पता है, एच पता है। सॉल्यूशन देखो, आंसर नंबर थर्ड, आर पता है, त्रिज्या आर सात है, ऊंचाई एच तीन है। तो बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल लो, जिसे बोलते हो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। Formula two pi R H plus R होता है। तो टू पाई आर टू पे टू पाई का मान बाईस बटे सात, आर पर सात, एच प्लस आर तीन प्लस सात, ठीक है। वैल्यू रख दो, सात से सात कट गया, बाईस को दो किया चौवालीस, सात तीन दस आ जाएगा चार सौ चालीस, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा, इतने मीटर स्क्वायर चादर की ज़रूरत होगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, सरल कीजिए। P माइनस क्यू का whole square minus P plus Q का whole square, solution. Answer number four question यहाँ पर लिखा गया, ठीक है। माना p माइनस क्यू बराबर ए और p प्लस क्यू बराबर बी, ठीक है। तो यहाँ पर ये हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, A square minus B square equal to एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, दूसरे में ए माइनस बी, तो ये इस फॉर्म में है, ठीक है। ए प्लस बी, ए पर P minus Q plus B पर पी प्लस क्यू, दूसरे ब्रैकेट में ए पर P minus Q minus B पर पी प्लस क्यू लिख दिया गया, ठीक है। Minus Q plus Q cut गया, P plus P two P आ गया इधर। अब इस ब्रैकेट को सोल्व करेंगे, पी माइनस क्यू माइनस है ब्रैकेट से पहले तो अंदर का निशान बदल जाएगा, इस प्रकार हो जाएगा। अब इधर भी two P into ये प्लस का है और ये माइनस का कट जाएगा, माइनस क्यू माइनस क्यू तो ये प्लस हो जाएगा, माइनस टू क्यू हो जाएगा, ठीक है। अब इसका मल्टीप्लाई करोगे टू टू ज़ा फोर पी क्यू, माइनस का निशान लग जाएगा तो minus four P Q answer आ जाएगा। तो minus four P Q answer आ जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर फाइव, वाई के किस मान के लिए निम्न समीकरण का बायां तथा दायां पक्ष समान होगा। सॉल्यूशन देखो, आंसर नंबर फाइव क्वेश्चन यहाँ पर लिखा गया, ठीक है, बटे एक लगा लो, भिन्नों का प्लस हो गया। अब हर का एलसीएम निकाल लो, तीन और एक का एलसीएम निकालोगे तीन आएगा, यहाँ पर लिखा गया है, ध्यान से देखना, तो यहाँ पर तीन लिखा गया, तीन का पहाड़ा एलसीएम में बोलो एक बार जाएगा, तो ऊपर वाली टर्म में एक से बारी बारी मल्टीप्लाई करोगे तो सेम आ जाएगा, छः वाई प्लस एक लिखा गया। इधर भी सेम बटे एक था, एक का पहाड़ा एलसीएम में बोलो तीन बार जाएगा, तो ऊपर वाले नंबर में तीन से मल्टीप्लाई होगा तो तीन आएगा, यहाँ पर लिखा गया, ठीक है। इधर का नंबर सेम लिखा गया। आगे ये हो जाएगा छः वाई प्लस तीन एक चार बटे में तीन, इधर आ जाएगा वाई माइनस तीन बटे में छः, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, ध्यान से देखो, तो छः का पहले छः वाई से करोगे छत्तीस वाई आएगा, फिर छः का चार से करोगे चौबीस आएगा। इसी प्रकार इधर भी क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, तीन का पहले वाई से करोगे तीन वाई आएगा, फिर तीन का तीन से करोगे तीन तीन नौ हो जाएगा क्रॉस मल्टीप्लाई में, ठीक है। वाई को वाई की तरफ लाओ, प्लस का माइनस हो जाएगा, नंबर को नंबर की तरफ भेजो, प्लस का माइनस हो जाएगा। इस प्रकार माइनस करोगे थर्टी थ्री वाई आएगा, इधर माइनस माइनस प्लस आ जाएगा माइनस थर्टी थ्री, ठीक है। तो y equal to minus thirty three upon में ये डिवाइड में हो जाएगा थर्टी थ्री, कट होगा माइनस वन आएगा, वाई की वैल्यू आपको मिल जाएगी माइनस वन। ये आपका आंसर नंबर कौन सा हो जाएगा फाइव, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, अगला question number six, question number six, बीस हज़ार रुपये का दो वर्ष के लिए दस परसेंट वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए, जबकि ब्याज वार्षिक संयोजित होता है। तो यहाँ पर आपको पी पता है, एन यानी कि टी पता है और आर पता है, ठीक है। सॉल्यूशन देखो ध्यान से। आंसर नंबर सिक्स, पी पता यानी कि प्रिंसिपल यानी कि मूलधन पता है बीस हज़ार, एन यानी कि टी टाइम पता है दो साल, आर यानी कि दर का पता दस परसेंट, ठीक है। तो डायरेक्ट चक्रवृद्धि ब्याज वाला फॉर्मूला लगा दो, सी आई वाला फॉर्मूला होता है ए माइनस पी, तो ए का फॉर्मूला होता है पी ब्रैकेट में एक प्लस आर बटे में सौ पावर में एन या फिर टी लिख सकते हो, और माइनस पी फिर से लिख दिया गया, डायरेक्ट वाला फॉर्मूला है, ठीक है।
अब इसकी वैल्यू रखो पी पर बीस हज़ार, एक प्लस आर पर दस बटे सौ पावर एन यानी कि दो, फिर माइनस पी बीस हज़ार। ठीक है, आगे देखो ध्यान से। अब ध्यान से देखो यहाँ पर बीस हज़ार सेम लिखा गया, इसे सॉल्व करोगे तो जीरो से जीरो यहाँ पर कट हो गया है, बचा है एक प्लस एक बटे में दस, भिन्नों का प्लस करो बटे एक लगाओ, क्रॉस मल्टीप्लाई दस एकम दस प्लस एक एकम एक बटे में दस एकम दस, यानी कि आ जाएगा ग्यारह बटे दस। और पावर कितना है दो, तो डबल टाइम लिख सकते हैं ग्यारह बटे दस गुणे ग्यारह बटे दस, डायरेक्ट यहाँ पर लिखा गया है। ठीक है, माइनस बीस हज़ार सेम लिख दिया गया, जीरो से जीरो कट हुआ, इस वाले जीरो से जीरो कट हो गया। अब दो सौ ग्यारह गुणे ग्यारह लिखा गया, माइनस बीस हज़ार सेम, इसको गुणा करोगे चौबीस हज़ार दो सौ माइनस बीस हज़ार, माइनस करोगे चार हज़ार दो सौ रुपये आपको मिल जाएगा।
चक्रवृद्धि ब्याज, ये आपका आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सिक्स डायरेक्ट वाले फॉर्मूले से। अगला क्वेश्चन देखो।
क्वेश्चन नंबर सेवन, यदि एक्स और वाई प्रतिलोम समानुपाती हैं तो पी, क्यू और आर का मान ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन है, सॉल्यूशन देखो। आंसर नंबर सेवन, क्वेश्चन में कह रहा है कि एक्स वाई प्रतिलोम समानुपाती हैं, तो ध्यान से देखो प्रतिलोम समानुपाती का मतलब ये आपका X one Y one, X two Y two, X three Y three, X four Y four हो जाएगा। ठीक है, तो छः गुणे अट्ठारह बराबर होगा आठ गुणे पी के। ठीक है, क्योंकि प्रतिलोम समानुपाती है तो पी बराबर आठ बटे में हो जाएगा। कट करोगे दो से दो तिया छः, दो चौके आठ, दो से कट करो दो दूना चार, दो नीम अट्ठारह, नौ तिया सत्ताईस बटे दो आ जाएगा पी का मान। अब फिर से इसी प्रकार ध्यान से देखो, क्यू गुणे उनतालीस बराबर निकलेगा छः गुणे अट्ठारह के, जो वैल्यू पता है उसको हम उसके इक्वल रखते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर दोनों का पता है, तो फिर से सेम लिखेंगे ऐसे ही, तो क्यू बराबर उनतालीस नीचे आ जाएगा, कट करो तीन से तीन दूना छः, ये आ जाएगा तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, अट्ठारह को दो करो छत्तीस बटे तेरह,
क्यू का मान आ जाएगा। ठीक है, छत्तीस बटे तेरह। इसी प्रकार आगे देखो ध्यान से,
पच्चीस गुणे आर बराबर निकलेगा छः गुणे अट्ठारह के, लिखा गया तो आर बराबर पच्चीस नीचे आ जाएगा। अब यहाँ पर कुछ कट नहीं होगा तो अट्ठारह को छः से गुणा करो एक सौ आठ बटे में पच्चीस हो जाएगा, तो ये आपका पी का, क्यू का, आर का मान आ जाएगा। ठीक है, ध्यान रखना। और यहाँ पर इसको इसके इक्वल इसलिए किया गया मल्टीप्लाई के साथ क्योंकि प्रतिलोम समानुपात की बात हो रही है, इसीलिए हर बार ऐसा किया गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो। अगला क्वेश्चन नंबर एट है, गणित प्रयोगशाला गतिविधि के दौरान एक शिक्षक ने प्रत्येक छात्र को विभिन्न प्रकार के चतुर्भुज बनाने के लिए नीचे आकृति में दिखाए अनुसार छः सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर और चार सेंटीमीटर लंबाई के चार स्ट्रो दिए। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हो।
अब आगे क्वेश्चन किया गया है, उपर्युक्त जानकारी के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला क्वेश्चन, दिए गए स्ट्रो को व्यवस्थित करके कितने प्रकार के चतुर्भुज बनाए जा सकते हैं? इसका आंसर देखो। आंसर नंबर एट का फर्स्ट, तो सबसे पहले हम बना सकते हैं आयत, क्योंकि आयत की आमने सामने की भुजाएं बराबर होंगी। उसके बाद हम बना सकते हैं समांतर चतुर्भुज, इसकी सम्मुख भुजाएं समान और समांतर होंगी। ठीक है, अब इसके बाद में हम बना सकते हैं पतंगाकार चतुर्भुज इस प्रकार, और यहाँ पर आप छः लिख लेना, ये दोनों साइड छः है। ठीक है, ध्यान रखना। तो लिखोगे अतः तीन प्रकार के चतुर्भुज बनेंगे। ठीक है, फर्स्ट का आंसर हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन देखो, सेकंड क्वेश्चन कह रहा है इन स्ट्रो से बनने वाले किन्हीं दो चतुर्भुजों के नाम लिखिए। तो आयत और समांतर चतुर्भुज हो जाएगा। ठीक है, तो सेकंड में लिख लो आयत और समांतर चतुर्भुज। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड, एक विद्यार्थी ने इन स्ट्रो से एक आयत बनाया, विद्यार्थी द्वारा बनाए गए आयत के विकर्ण की लंबाई ज्ञात कीजिए। सॉल्यूशन देखो। आंसर नंबर थर्ड, अगर आयत बनाएगा तो आयत इस प्रकार बनेगा, आमने सामने की भुजाएं क्या होंगी, बराबर होंगी, और इसका विकर्ण ये हो जाएगा। ठीक है, तो विकर्ण का फॉर्मूला लगा दो। तो यहाँ पर डायरेक्ट भुजाओं का वर्ग करेंगे रूट के अंदर, छः का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, छः छः छत्तीस, चार चौक सोलह, जोड़ेंगे बावन आ जाएगा। बावन कैल्शियम निकालोगे, दो गुणे दो गुणे तेरह, पेयर बनेगा दो का, एक बाहर निकल आएगा, रूट तेरह सेम लिख देंगे तो विकर्ण निकलेगा दो रूट तेरह सेंटीमीटर। ठीक है, आंसर थर्ड हो जाएगा। क्लियर है, आयत का विकर्ण है तो आयत के विकर्ण का फॉर्मूला अप्लाई करना है, ध्यान रखना। ठीक है, अगला देखो, इसका अथवा वाला क्वेश्चन है, इन स्ट्रो से बनने वाले सभी चतुर्भुजों के दो सामान्य गुण लिखिए। तो तीन चतुर्भुज बने हुए हैं, आयत, समांतर चतुर्भुज और पतंगाकार चतुर्भुज, तो तीनों के दो दो गुण लिखने हैं। सॉल्यूशन देखो, आंसर नंबर एट का अथवा, पहला आयत लिखो तो इसके दो गुण लिखो। पहला पॉइंट, आयत की सम्मुख भुजाएं एक दूसरे के बराबर और समांतर होती हैं। दूसरा, आयत के प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री के होते हैं। अब सेकंड लिखोगे समांतर चतुर्भुज, तो समांतर चतुर्भुज में पहला गुण लिखोगे समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं एक दूसरे के बराबर और समांतर होती हैं। दूसरा पॉइंट, इसके सम्मुख कोण बराबर होते हैं। तीसरी हेडिंग लिखोगे पतंगाकार चतुर्भुज, तो इसमें लिखोगे पहला पॉइंट, इसके विकर्ण एक दूसरे को समकोण पर काटते हैं या फिर प्रतिच्छेद करते हैं। दूसरा, आसन्न भुजाओं के दो अलग-अलग जोड़े सर्वांगसम होते हैं। ठीक है, तो ये तीनों आकृतियों के दो दो गुण हो जाएंगे। आंसर नंबर एट का अथवा हो जाएगा। फिर से आप डायरेक्ट सारे आंसर एक साथ देख लो। ठीक है, तो बच्चों ये आंसर वन का first, second, third, fourth, fifth, six, second का आंसर, थर्ड का आंसर, फोर्थ का आंसर, फिफ्थ का आंसर, सिक्स का आंसर, सेवन का आंसर, एट का फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और अथवा का आंसर एट का।
ठीक है, तो बच्चों इसी के साथ ये सैंपल पेपर कंप्लीट हुआ। कहीं पर कोई डाउट है कमेंट कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर सकते हो, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching this video and take care.